और नमस्कार, स्वागत है शौर्य भारत पर मैं हूं आपके साथ अमित खत्री। अभी हम आए हुए हैं रामनगरी अयोध्या, वही अयोध्या जहां प्रभु श्री राम ने जन्म लिया था और वही अयोध्या जहां प्रभु श्री राम ने बैकुंठ भी प्राप्त किया था। जी हाँ, अयोध्या से समीप पुरुषोत्तम श्री राम बैकुंठ जा रहे थे तो इसी नदी में अपने देह का त्याग किए थे, अपने शरीर का त्याग किए थे और वो बाद में बैकुंठ चले गए थे। हम हमारे साथ सोनू बरमाल जी हैं, आइए उनसे ही बात करते हैं। वाक्या वो त्रेता युग में हुआ था। सर, क्या कुछ पूरा वाक्य त्रेता युग में हुआ था, थोड़ा शॉर्ट में हमारे दर्शकों को बताएं।
देखिए, हम गुप्तार घाट पे हैं और बता दें आपको कि गुप्तार घाट जो है इसकी बहुत पौराणिक मान्यता है। मान्यता इस लिहाज से भी है कि अगर हम उसको देखें कि प्रभु राम जब अपने शरीर का त्याग करने वाले थे, जब बैकुंठ को जाने वाले थे, तो ये गुप्तार घाट जो आप देख रहे हैं, आपके कैमरे के माध्यम से आप ज़रा दर्शकों को दिखाएं तो यहीं आ करके उन्होंने अपने शरीर का त्याग किया था। सबसे पहले माता सीता जो हैं वो शरीर परिवार से अलग हुई, वो राम से अलग हुई। उसके बाद आप देखेंगे कि लक्ष्मण जो थे, तो लक्ष्मण कब अलग होते हैं, दुर्वासा ऋषि उनके यहाँ आते हैं और जैसा यमराज पहले से उनके यहाँ पहुंचे रहते हैं और कहते हैं कि हम जब राम जी से बातचीत करेंगे तो एक शर्त रखते हैं कि हमारे बातचीत के दौरान कोई हमें देखना नहीं चाहिए। तो दुर्वासा ऋषि आते हैं, बहुत क्रोधी ऋषि थे वो अपने समय के, और वो कहते हैं लक्ष्मण से कि मुझे अभी राम से मिलना है। लक्ष्मण कहते हैं कि महाशय हमें थोड़ा सा समय दिया जाए, प्रभु ने आ, कहा है कि हम आ, अभी कोई भी व्यक्ति आए तो उनको अभी नहीं मिलने दीजिएगा, हम एक आध घंटे के बाद उनसे मिलेंगे, वो अभी किसी ज़रूरी काम में है। लेकिन दुर्वासा ऋषि बड़ी सख्त मिजाज के ऋषि रहते हैं, वो कहते हैं कि अगर अभी के अभी आप राम से नहीं मिलाते हैं तो हम श्राप देंगे और पूरी अयोध्या उसका भुगतान करे भुगतान करेगी। लक्ष्मण सोचते हैं कि एक मेरे चलते पूरी अयोध्या क्यों भुगते, उससे अच्छा है कि मैं अपने शरीर का त्याग कर दूं। तो वो वैसे कि राम मना किए रहते हैं, लेकिन उसके बावजूद वो जाते हैं अयोध्या को बचाने के लिए। अंदर जाते हैं तो यमराज वहाँ खड़े होते हैं और चूंकि राम का ये वचन रहता है कि अगर बीच में कोई आएगा तो उसको अपने शरीर का त्याग करना पड़ेगा, तो इसलिए लक्ष्मण जी वहाँ से जाते हैं और जा करके इसी नदी में अपने शरीर का त्याग करते हैं और वहाँ से वो शेष नाग बन करके बैकुंठ में जाते हैं कि अब मेरे भगवान आने वाले हैं, उनके लिए हम पहले से अपने सेवक के रूप में तैयार रहें। जब वो चले जाते हैं और राम की जब ईह लीला समाप्त होती है इस पृथ्वी से, राम इसी गुप्तार घाट पे आते हैं अपने परिवारजनों के साथ। सबसे पहले राम जाते हैं, वो इस नदी में डूबते हैं, पूरा अपने शरीर का यहाँ त्याग करते हैं और यहाँ से बैकुंठ जाते हैं। उसके बाद भरत जाते हैं, उसके बाद लक्ष्मण की पत्नी उर्मिला जाती हैं, मांडवी जाती हैं और श्रुतिकीर्ति जाती हैं। और ऐसे करके भगवान का जो यहाँ ईश्वरीय रूप का जो लीला था यहाँ समाप्त होता है।
वो ईश्वरीय रूप की लीला को यहाँ समाप्त होता है। तो देखा जाता है कि पौराणिक दृष्टि से अगर देखा जाए तो काफ़ी ज़्यादा महत्व इस घाट का है। मोक्ष की प्राप्ति हो करनी है तो वो यहाँ आए और तो मोक्ष की प्राप्ति होगी। तो कई मंदिरों, कई संस्कृति सभ्यताओं को समेटे ये गुप्तार घाट यहाँ मौजूद है।
अपने सहयोगी के साथ मैं अमित खत्री, Shaurya Bharat News अयोध्या।
एक अटूट विश्वास शुद्धता का, एक अनमोल रिश्ता खूबसूरती का। जगमोहन लाल शिवरत्न लाल ज्वेलर्स 105 वर्षों से आपके भरोसे का प्रतीक। गोल्ड और डायमंड के अति सुंदर मन लुभावन गहनों के साथ हमारे यहाँ है हैंडक्राफ्टेड ज्वेलरी, सिल्वर ज्वेलरी एवं स्टोन्स की संपूर्ण range. Complete hallmark jewellery showroom. खुल के मनाइए खुशियाँ जगमोहन लाल शिवरत्न लाल ज्वेलर्स के साथ। पटना सिटी चौक, पटना।